मुझे आप लोग सब अच्छे ही होंगे आज हम एक छोटा सा टॉपिक और डिसकस करने वाले हैं कॉंट्रेक्ट में ये भी काफी इंपोर्टेंट है CA Foundation, CS Foundation दोनों के लिए और उस टॉपिक का नाम है क्वैसी कॉंट्रेक्ट काफी बच्चों की रिक्वार्मेंट आई थी मुझे मैसिज के तुरू कि ये क्वैसी कॉंट्रेक्ट के ऊपर भी एक लेक्चर आप देदीजिए और बहुत important topic है ये दोनों ही foundation exam के लिए चाहे आप CS foundation की बात कर लें चाहे आप CS foundation की बात कर लें या बाकी आप B.com अगेरा में भी जो लोग तयारी कर रहे हैं उसमें भी जाजा contract है सभी जगे के लिए बहुत बहुत जादे important topic है और ये हर attempt में expected रहता है कि इसके ओपर direct question या case study के रोप में एक question आपको जरूर मिले है तो शुरुआत करते हैं बच्चो क्वैसी contract के दूसरे नाम क्या है क्वैसी contract को आप कह सकते हैं implied contract भी कह सकते हैं implied contract भी कह सकते हैं आप deemed contract भी बोल सकते हैं आप implied contract भी बोल सकते हैं deemed contract भी बोल सकते हैं और अगर हिंदी में हम बात करें तो contract जैसा जाने की contract है नहीं है जो लेकिन उस जैसी जो outcome है contract के जो outcome होते हैं वो उस जैसे ही है जो normally contract के होते हैं तर हम deemed contract क्यों कह रहे हैं deemed का मतलब होता है जो माना गया जो चीज है नहीं लेकिन उसे मान ली गई किसी विशेर परपरच के लिए तो वहाँ पर low makers जो word यूज करते हैं वो करते हैं deemed देखिए जैसे contract के लिए जो essential element होते हैं वो essential element होते हैं कि agreement होना चाहिए consideration होना चाहिए एक party के दोरा offer होना चाहिए दूसरी party के दोरा acceptance होनी चाहिए enforceability by loan होना चाहिए free consent होना चाहिए contract ऐसा नहीं होना चाहिए जिसका consideration against the low हो unlawful हो ऐसा नहीं होना चाहिए, contract जो कि against the public policy हो तमाम तरह की बाते हैं, contract को valid बनाने के लिए लेकिन कुछ concept ऐसे हैं, कुछ contract ऐसे हैं government ने identify किये हैं, कि इन contract को अगर जाचा जाए इन circumstances को अगर जाचा जाए तो वहाँ पर कोई ना कोई essential element जो है contract की, वो एक या एक से जादे absent होंगी लेकिन क्योंकि वो एक technical बात है कि क्योंकि contract act की अगर essential element missing है तो फिर ये नहीं माना जासकता कि एक party की कोई obligation है, दूसरे party के लिए लेकिन पाँच series ऐसी है, section 68, section 69, section 70, section 71 और section 72 ये पाँच section में government ने identify कि यहाँ पर एक party को हमें favor करना जरूरी है यानि low maker को favor करना जरूरी है, otherwise ये unjustice कहलाया जाएगा कि इन situation में भी अगर हम उन technical बातों को ही ध्यान रखें कि जो contract तभी माना जाएगा, अगर सारी के सारी essential पूरी हों, तो इन पाँच section में, इन पाँच सरक में इस्टांसे में government ने का कि इन पाँच सरक में इस्टांसे में ये नहीं देखा जाएगा, कि contract के essential पूरी है या नहीं है, लेकिन जो outcome होगा, वो वैसा ही होगा, जैसे एक normal contract के लिए होता है तो इस वज़े से that's why इन पाँच contract को कहा जाता है, quasi contract, oblique implied contract, oblique deemed contract, वहिंदी में contract जैसा तो हम इसे पढ़ते हैं, इसकी introduction को पढ़ते हैं, quasi contract का क्या है, quasi contract is not a contract at all, because one of the essentials for the formation of a contract are absent quasi contract वास्ता में कोई contract नहीं है, क्योंकि इसके formation में जो essentials होती है, एक एक से ज़ाद है, वो normally absent है it is an obligation, import by law, ये एक जिम्मेदारी है, जो कानून के द्वारा हम पर लादी गई है, upon a person, एक person के ओपर for the benefit of another, एक person के ओपर एक जिम्मेदारी लादी गई है, दूसरे person के benefit में, even in the absence of a contract बाउजूद कि दो उन दो वेक्तों के बीच में कोई contract नहीं है, it is based on the principle of equity, इसे भी underline कर लिजेगा, जब आप लिखेंगे तो ये पंच लाइन है, अच्छी लगेगी, नंबर जाद अच्छी आएंगे, it is based on the principle of equity, ये समानता के सिद्धान पर धारित है, और समानता का बिखान का है, वो इक कहता है, कि ऐसा किसी भी केस में नहीं होना चाहिए, अच्छी लोग की कहीं अगर आपको दिखें कि एक आदमी अगर कुछ खर्चा कर रहा है, उसका बेवज़ा है दूसरे आदमे को फाइदा मिल रहा है, तो ऐसा नॉर्मली नहीं होना चाहिए, लाउट तो अनजश्टली, यानि की गलत तरीके, एंड रीच, यानि की समरद लिखें कि अपने आपको समरद बनाए, यानि की अपने आपको समरद बनाए, तो यह कॉंटर्क के लाते हैं, या इंप्लाइट के लाते हैं, क्योंकि इनके जो आउटकम से हैं, वो वैसे ही होते हैं, जैसे नॉर्मली एक कॉंटर्क के होते हैं, फीचर्ज क्या हैं, विछेष्टा हैं, क्या हैं क्या हैं क्या हैं क्या हैं सेलयंट आपको समर्षन को समर्ष कंदेrogen, यहालस बनाए, arise from the agreement, ये लोके द्वारा impose किया गया obligation है, ये agreement से नहीं आता है दो वेक्ति आपस में agreement नहीं भी करते हैं जबकि एक essential element है, basic सर्त है किसी भी contract की कि दो पार्टियों के बेट में agreement होना चाहिए the duty of a party, not the promise of any party is the basis of the contract, यानि कि promise नहीं करा दो पार्टियों नहीं आपस में एक दूसरे से, लेकिन लो में करते हैं कि एक party की duty है, दूसरे party के लिए कि ऐसा करना है issue for is brief may be filed in the same way as in the case of complete contract अब मुकादमा उसी तरह के दे फाइल किया जा सकता है जैसे normally contract के लिए होता है difference आप अपने पढ़ लिजेगा अब हम बात करते हैं kinds of a quasi contract कौन कौन से प्रकार है quasi contract के, इसकी जो series है section 68 से लेकर section 72 तक है, section 61 1, section 69 2, section 73, section 71 4, section 72 5, 5 contract quasi contract के अंतरगत आते हैं जिसमें जो section 68 है वो भूद भूद जादे important है अलग से भी question पूचा जा सकता है section 68 तक 69 बहुत जादे important है section 68 क्या कहता है पढ़ते हैं हम लोग right to recover the price of necessary supplied इस heading से कुछ नहीं पता लगता है मैं इसके अंदर के content पर जाना पढ़ेगा वैसे बहुत सारे concept ऐसे होते हैं heading से पूरा का पूरा language clear हो जाती है ingredients clear हो जाते हैं लेकिन यहाँ पर अंदर हमें पढ़ना पढ़ेगा क्या कहना चाहरे हैं heading से पता लग रहा है कि अगर आप किसी को जरूरत की चीज़े supply करेंगे तो जो वैक्ति जरूरत की चीज़े supply कर रहा है उसका right बनता है कि वो उसे recover कर सके लेकिन exactly किस तरह के case आएंगे इसमें वो देखेगा the person who has supplied the necessary to a person who is incapable of contract यानि कि हम वैक्ति की बात कर रहे हैं एक वैक्ति जो है section 68 में क्या चीज़ आएगी एक वैक्ति जो है इसका नाम ले लेते हैं मोहन दूसरे वैक्ति को जरूरत की चीज़े supply कर रहा है यह supply कर रहा है कपड़े supply कर रहा है education के लिए उपर खर्चा कर रहा है close हो सकते हैं यह necessary की चीज़े है यह necessary क्या होता है यह depend करेगा status के उपर कि किस वैक्ति का क्या status है हमें उसकी depth में नहीं जाना है जबकि practical life में यह एक वैक्ति के लिए कोई चीज़ necessary हो सकती है कोई दूसरे वैक्ति के लिए वो luxury का भी काम कर सकती है क्यों close भी है माना search लेने आप जाएं 100 रुपे से लेकर आप 10,000 रुपे तक की search ले सकते हैं तो क्या एक वैक्ति है अगर दूसरे वैक्ति को 10,000 रुपे की search अप्लाई करेगा वो भी necessary है वो depend करेगा status के ओपर कि किसके लिए क्या necessary है हम उस detail में नहीं जा रहे हैं फिलालम हम बात कर रहे हैं कि अगर एक वैक्ति दूसरे वैक्ति क्यों माना यह राम है और यह राम कैसा वैक्ति है incapable है of contracting यानि कि जो राम है incapable है incapable of doing contract सरी incapable क्यों है हो रखता है कि minor हो यह incapable क्यों है क्योंकि हो रखता है unsound mind हो अगर यह incapable है contract करने के लिए और कोई भी person इस वैक्ति को supply करता है तो आगे क्या लिखावा है the person who is supplied यानि कि मेरे question में मोहन the person who is supplied the necessary to a person who is incapable of contracting यानि कि मेरे question में यह वैक्ति है यह कौन है मोहन है मेरे example में और to a person who is incapable of contracting मेरे question में यह क्या है राम है minor हो सकता है या unsound mind हो सकता है या और anyone whom such incapable person legally bound to support या एक ऐसे वैक्ति को जिसके ओपर यह incapable person legally bound to support है हम यह मान लेते हैं एक मेंट के लिए कि मोहन ने राम को supply नहीं किया और राम isn't capable of doing a contract है लेकिन राम को करा या इसके उपर जो legally bound है तो इसके उपर legally bound क्यों हो सकता है अगर सबोच की जिए unsound mind का वैक्ति है तो wife हो सकती है राम की wife of राम हो सकती है children of राम हो सकते है तो जो की राम के उपर legally bound to support है तो मोहन अगर राम को necessary की supply करता है या उसकी wife को अगर यह unsound है उसकी wife को supply करता है तो क्या करें is entitled to claim the apprise तो मोहन is entitled to claim the apprise from the property of such incapable person तो मोहन जो है मोहन is entitled मोहन is entitled to claim the apprise मोहन is entitled Entitled to claim He reprise Against Raam नहीं Against wife of Raam नहीं यानि कि यहाँ पर जो section 68 कहता है वो यह नहीं कहता कि आप Raam से recover कर रखते हैं He is entitled to claim the he reprise From the property Property of such incapable person यानि कि मेरे example में Raam अगर इस question में इस case study में Raam के पास कुछ property हुई तो आप Raam की property से recover कर सकते हो लेकिन अगर Raam के पास property नहीं हुई तो आप यह नहीं कह सकते हैं कि दो महीने यह मेरे हां काम कर ले मैंने इस के ओपर close के ओपर खर्चा किया है मैंने education के ओपर खर्चा किया इसकी पढ़ाई लिखाई का खर्चा भी यह कर रहा था तो दो-तिन महीने आप service आप इस से ले सके हैं ठीक है यह allowed नहीं है लेकिन allowed कितना है कि आगर इन लोगों के पास property हुई तो आप उस property से यह पैसा अपना क्या कर सकते हैं रिकवर कर सकते हैं तो this is section 68 ठीक है अब हम आगे बढ़ते हैं section 68 के बाद section 69 section 69 क्या कहता है यह भी काफी important section है इसके ओपर भी अलग से पुरा पुरा question आ सकता है और heading से इसके भी पता नहीं लगता है कुछ भी क्योंकि जो अंदर का content है अंदर के लिए language है वो जादे important है heading क्या कह दिए right to recover money paid for another person यानि कि अगर आपने किसी दूसरे व्यक्ति के लिए कोई money payment की है तो आप उस व्यक्ति से क्या कर सकते हैं recover कर सकते हैं लेकिन इसे भी ध्यान से पढ़ने की और समझने की जरूरत है कि किन circumstances में ऐसा हो सकता है otherwise क्या होगा कि जैसे हम तीन लोग partner है amistar है विरिष्टर है मैं हूँ सबोच की जिये कि विरिष्टर को किसी का payment करना है और मैंने बिना पूछे हुए विरिष्टर का payment उस व्यक्ति को कर दिया मतलब मैंने कर दिया तो heading से तो भी पता लग रहा है तो ऐसा नहीं है ठीक है आप दूसरे वक्ति का लोन चुकाने की कोशिश ना करें कभी section 69 आप सोचें कि लग जाएगा बिल्कुल भी नहीं लगेगा तो sir कब लगेगा heading से तुम्हें ऐसा ही लग रहा है तो बेटा केवल दिखावे पर मत रहिए अंदर भी उसके जाएए section में क्या लिखावा है और situation को पैचानने की कोशिश कीजिए कि section 69 क्या कहता है तो पढ़ेंगे मेरे साथ आप लोग a person who is interested in the payment of money which another is bound by low to pay क्या कह रहे हैं लोग a person who is interested in the payment of money एक person जिसका interest चुपावा है interest का मतलब है हित चुपावा है की payment हो जाए पैसे का which another is bound by low to pay दूसर वेक्ति उसे legally payment करने के लिए जिम्मेदार भी है और आपका कोई interest चुपावा है and who therefore pays it और इस वरे से वो payment कर देता है and who therefore pays it who का मतलब है एक person जिसका interest चुपावा है वो payment कर देता है it is entitled to be remembered by the other other यानि की which is another is bound by the low to pay जो वेक्ति payment करने के लिए liable था अब इसे case के माद्यम से हम लोग समझने की कोशिश करते हैं क्या कहना चाह रहे हैं लोग section 69 a person who is interested in payment of money यह A ले लेते हैं यह B ले लेते हैं अब B ने एक loan लिया Bank of India से BOI से एक loan लिया Bank of India हो गया इससे एक loan लिया for purchase of house अब जब purchase of house के लिए loan लिया तो सर्थ होगी कि जो B है वो bank को समय समय पर क्या चुकाएगा EMI चुकाएगा ठीक है और अगर यह B नहीं चुका पाया तो loan की terms में लिखावा होगा कि कितने EMI के default पर bank उस property को अपने कबजे में ले सकता है अब B को भी जो एक property थी अपने रहने के लिए नहीं चाहिए थी B ने एक rent agreement किया ये के साथ rent agreement B ने एक rent agreement किया A के साथ और जो A है समय समय पर B को क्या दे रहा है rent का payment कर रहा है ठीक है अब क्या हुआ B ने कुछ EMI का payment करने के बाद bank की EMI रोग दी अजो TNC में decide था कि 6 मेने की अगर EMI रोकेंगे तो bank कबजा ले लेगा property पर तो जो BOI है वो property पर कबजा लेने के लिए पहुँच गया और उस property में कौन रह रहा था ये रह रहा था E को पता लगा वो तो समय समय पर rent payment करी रहा है तो B.O.I.E. ने बताए कि आप 15 इनके अंदर मकान खाली कर दीजिए हमें कबजा लेना है E ने पूछा है रहा क्या हो गया क्यों आप आए हैं तो B से जो मकान मालिक है उससे property को rent पर ले रखा है तो Bank of India ने सारी बाते बता दी अब A का interest चुपावा है A person who is interested in payment of money यानि कि जो A किराइदार है वो interested होगा इस बात के लिए कि B.O.I.E. का उसका payment मिल जाए Another is bound by load to pay और B is bound by load to pay EMI to Bank of India यानि कि B. इस बात के लिए बात है bound है कि वो Bank of India का क्या कर दे payment कर दे And who therefore paid it A. ने उठा के क्या किया है कि उसे मकान से ना निकाला जाए फिला उसके पास कोई ठीया नहीं है EMI payment कर दे EMI payment कर दे ठीक है तो A is entitled to recover that EMI from B यानि कि अगर ये situation मिलती है आपको जो मैंने इस example में create की है इसके अलावा ये केवल एक particular case है ऐसा नहीं है कि केवल इसी case में बच्चे गलती क्या करते हैं बस case को याद कर लेते हैं language को छोड़ देते हैं अब paper में इस case के अलावा दूसा case आ गया अब फिर एक दूसे की बगले जाकने लगते हैं कि ये कहां से उठके आ गया है तो हमेशा मैं अपने student को राई देता हूँ कि आप example से language को example को मत रटिये example के वर language को समझने के लिए जरूरी है लेकिन main जो आपको concentrate करना है वो language पर concentrate करना है अगर एक बार language आपके दिमाग में आ जाती है language दिमाग में आप समा लेते हैं उस language का कि क्या मतलब है तो उसके बार आपको कोई भी problem नहीं रहेगी किसी भी और दूसरे case को भी आप अराम से पहचान पाएंगे जो की उस language से मिलता जुलता होगा आप इस तरह समझ सकते हैं या तो चलिए हाउस के EMI की बात होई इसी example में दूसरा example भी ले सकते हैं हम लोग जो की language से मिलता जुलता होगा की electricity connection है उस गर में अब भी क्या है दो-तीन महीने का electricity का bill payment नहीं करा भी ने अब बिद्ली विवाग वाले लोग जो है A का electricity connection काटने के लिए आगे क्योंकि electricity connection B के नाम लगावा है B payment नहीं कर रहा तो A ने electricity connection ना कटे बिद्ली विवाग का payment कर दिया department का payment कर दिया तो जो बिद्ली का बकाया बिलता जो A ने payment कर दिया वो भी इसे recover कर सकता है क्यों? क्योंकि एक का interest चुपावा है कि बिद्ली ना कटे वो बिद्ली का payment करने के लिए electricity का payment करने के लिए भी bound है तो इस वज़े से अगर यह payment कर देता है तो entitled है वो भी इसे recover कर सकता है तो दो example मैं आपको समझा दी इसके इलाबा भी डेरो सारे example हो सकते है language पर आप दियान दीजे ठीक है? अब next section की तरह बढ़ते है वो है section 70 section 70 क्या कहता है? right to recover for non-gracious acts section 70 gracious का मतलब होता है voluntarily non-gracious का मतलब होता है not voluntarily यानि कि जान पूचकर आपने ये काम नहीं किया है हो गया इस case को भी हम समझते है पहले language पढ़ लेते हैं क्या है such right to recover arises of the following three conditions are satisfied the thing must have been done or delivered lawfully यानि कि जो वस्तुएं जो चीज़ें deliver की गई हों वो कानूनन रास्ते से deliver की गई हों the person who has done or delivered the thing must not have intended to do so graciously जिस person ने चीज़ें deliver की है उसने जान बुच के ना किया हो यानि कि intention ऐसी ना रही हो और the person for whom the act is done must have enjoyed the benefit of the act और जिस person के लिए चीज़ें की गई हों जिसे deliver की गई हो उसने इस act का फायदा उठा लिया हो यानि कि चीज़ें यूज कर लिया हो ये तीन condition है जान बुच के ना किया गया हो लीगली आपने delivery की है और तीसा जो जिस person के लिए किया है उसने इन चीज़ों में फायदा उठा लिया है छोड़ा सा example हम create करते हैं आप कहीं से shopping करके आ रहे हैं ठीक है दूसी दुकान पर आप गए जो shopping का bag है क्योंकि दूसी दुकान दार से आपको बाचित करनी है बैग आपने रख दिया के नारे पर रख दिया थोड़ा सा जादर समय लग गया है फिर जब आप वापिस गए तो आप उस बैग को वही भूलिया है ठीक अब उस दुकान दार ने वो बैग को अपना समझ के यूज कर लिया तो उसमे को समान थे इस तरह के वो यूज कर लिया अब आपने बैग जान पुछके तो छोड़ा नी वो जो delivery है वो lawfully हुई है जाने कि ऐसा ने कि रात को गए और उसके दुकान का ताला खोला वो वहाँ बैग आप रखी आए है जो legally lawful तरीका होता है कि आप गए दुकान पर आपने समान रखा अपना और भूल गए ठीक है तो lawfully मानेंगे ते unlawfully नहीं मान सकते इस तरीके को पहली condition पूरी दूसी condition पूरी कि जान पुछके नहीं किया तीसी condition मैं बता रहा हूँ कि उस दुकान दार ने उस कुछ को यूज कर लिया बेज दिया या अपने घर में यूज कर लिया तो जब आपको गलती का पता लेगेगा जिस person से गलती हुई है जो अपना समान छोड़े आया है वहाँ पर तो उसे recall करेगा कहाँ पर ऐसा हो सकता है तो recall करके उसे याद आ गया ठीक है वहाँ पहुचा दुकान दार भी ने भी मान लिया कि यहाँ आपका समान छूटाता है यहाँ पर लेकिन दुकान दार यह कहता है कि देखे यह तो आपकी गलती मेरी गलती नहीं है आप मेंसे क्यों क्लेम कर रहे है वो कह रहा है तुमने मेरी समान यूट कर लिया तो समान को वापिस करो या उसके पैसे वापिस कीजिए तो आप मैं क्यों करो मैंने कोई आपसे agreement किया था क्या offer acceptance थी क्या कुछ जो contract की essential condition थी क्या वो satisfied थी answer is no लेकिन इसी वज़े से कि ऐसी दिक्कते ना आए practical life में government को exception लानी पड़ी section 70 में कि अगर ऐसा होता है तो वो person उस वेक्ति से क्या कर सकता है दुकानदार से क्या कर सकता है recover कर सकता है क्योंकि तीनों की तीनों condition satisfied हो रही है next exception की तर पढ़ते है next concept की तर बढ़ते है section 71 responsibility of finder of goods अगर ये चीछ नाम से के लिए रो रही है कि अगर आपको रास्ते में किसी का goods मिलता है खोया पाया समान मिलता है आपको आप खोया पाया विभाग मान लीजे अपने आपको किसी का समान मिलता है आपको ठीक है अगर आप फिर उसे कानून का पार्ट पढ़ाने लगते है क्यों कांट्रेक्ट आपने शुरुआत का तो पढ़ लिया last का एक section भूल गए कि जी बताइए मेरी क्या जम्मेदारी बनती है मैंने तो कभी offer acceptance करा ने जो contract के essentials है वो तो satisfied होई ने रही तो मेरी क्या जम्मेदारी बनती है तो low makers ने इस तरह की circumstances को भी इस तरह के cases को भी क्यों ऐसी contract में डाला है कि find out the goods की जम्मेदारी बनती है obligation of the low है not the promise है कि आपने कोई वायदा नहीं कर रहा लेकिन हम यह कानून बता रहा है बता रहा है कि जो finder उसकी जम्मेदारी है कि इसके true owner को उसका समान वापिस करें तो person who find goods belonging to another and takes them into his custody subject to the same responsibility as a Bailey सरी बेली क्या होता है बेली actually topic जो आपका see ya enter का है फिर भी यहाँ नाम आया तो मैं बता देता हूँ कि जिसका goods होता है वो bailer होता है और जिसके possession में होता है जो owner नहीं होता है वो bailie होता है माना आप find out the goods है तो bailie क्यों का आगया आपको क्योंकि आप owner नहीं है आपके पास किवल possession है इसलिए उसे bailie का आगया है detail हम पढ़ेंगे c enter में तब तक के लिए वेट कीजिएगा और लास्ट जो है section 72 क्यों ऐसी contract के अंदर ये भी नाम से पता लग जाएगा आपको heading से पता लग जाएगा जाइट तो रिकवर फ्रॉम पर्संट तो हम money paid or thing is delivered by mistake और अगर एक पर्संट से वो पर्संट जिसने money paid की है या चीज़ें delivered हुई है गलती से या under coercion आप जानते है free consent का पहला element है डरा धमका के मैं उसकी detail में नहीं जा रहा हूँ तो उस वेक्ति का भी right है जो उससे गलती हो गई है जिससे उसने money payment कर दिये उससे recover कर सके इसका छोटा सा example एक example है इसका कि आप किसी के payment आप किसी के bank account में कुछ payment जमा करा रहे है transfer करते हैं आज की दाएक में online भूसता रहे होते हैं किसी ने आपको अपना account number दे दिया IFC code दे दिया आप उसके account में सब उसके 10-10 जार रवे जमा कराने और ज़राता भी account number दे दर से उतर हो गया आपको जमा कराने थे मोहन के account में ऩाप पहुच गए बाद में गलती का पता लगा मोहन ने जब आपको टोका कि मेरे account में तो पैसे नहीं आए पता लगा कि आपने bank टेटेल निकल लवाई सोहन की सोहन से संपर्व साधा, सोहन से का कि गलती से आपके account में मैंने पैसे जमा करा दिये, फीलीर वापिस कीजिए सोहन इस बात से मुकर जाता है, कि मैं क्यों वापिस करूं गलती आप से भी बुकती यह चीज़ को तो सोहन मुकर नहीं पाएगा कोई section 72a कहता है कि अगर एक person से गलती हो जाती है और money उससे paid हो जाती है किसी और person को तो उसे वापसी लेने का right बनता है तो this is section 72 a person to whom money has been paid or anything delivered by mistake or under caution must repay or return it तो ये topic भी हम समात करते हैं कोईसी contract का अच्छा topic था चोटा सा topic था ये काफी important topic है जो की हर attempt के लिए relevant है तो इसके लावा भी आपको समय समय पर और classes मैं देता रहा हूँ तो इसके लिए आप मुझे लिख सकते हैं message कर सकते हैं ठीक है जिससे आपको समय समय पर नएने topic के उपर classes मिलती रहें तब तक के लिए thank you